नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मीनिंग्स ऑफ Names में। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि makar shankranti क्यों मनाया जाता है और किस तिथि को मनाया जाता है। आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, इससे पहले वीडियो को शुरू करूँ, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, makar shankranti एक संक्रांति से दूसरी संक्रांति के बीच का समय ही और मास कहलाता है। पौष मास में सूर्य उत्तर नारायण होकर मकर राशि के प्रवेश कर, करते हैं, तो इस अवसर को देश के अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग त्यौहार के रूप में मनाते हैं। इस makar shankranti को त्यौहार उत्तर भारत में हर साल 14 जनवरी को मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, और आगे चल गए तो makar shankranti को खुलता है स्वर्ग का द्वार। इस दिन से धरती पर अच्छे दिनों की शुरुआत मानी जाती है। इसकी वजह है कि सूर्य इस दिन से दक्षिण से उत्तरी गोलार्ध में मामन करने लगते हैं और इससे देवताओं के दिन का आरंभ होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार makar shankranti के दिन स्वर्ग का दरवाज़ा खोला जाता है, इसलिए इस दिन किया गया दान पुण्य अन्य दिनों में किए गए दान पुण्य से अधिक फलदायी होता है। दोस्तों, ये कुछ खास बातें थी जो कि makar shankranti से जुड़ी हुई थी, जो कि मैंने इस वीडियो के माध्यम से बता दिया। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करिए। दोस्तों, अगर आपको किसी नाम का अर्थ जानना है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, अगला वीडियो उसी नाम के ऊपर आएगा। दोस्तों, बहुत जल्द मिलते हैं अगले नए वीडियो में किसी खास नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।